Good morning all of you. अक्सर लोग पूछते हैं, एक नेता या मैनेजर के रूप में हम जब अपने क्षेत्र में कार्य करते हैं तो वैसी स्थिति में यदि कोई भी व्यक्ति गलती करता है तो उसे किस तरह का पनिशमेंट दिया जाए या कैसे पनिशमेंट दिया जाए। तो मैं बोलूँगा, इस क्षेत्र में काम करने के लिए केवल न्यूमेरिकल ज्ञान या मैथमेटिक्स का ज्ञान होना अति आवश्यक नहीं है। इसके लिए आपके अंतर्गत साइकोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजी का ज्ञान होना अति आवश्यक है। एक छोटा सा गेम खेलते हैं आपके साथ, आप खुद सोच कर देखें। अगर मैं आपको तीन फिंगर सोचने के लिए कहता है, ऐसे अपने हाथ के मात्र दस उंगली में से तीन उंगली के बारे में सोचे, एक किसी भी फर्नीचर के बारे में सोचे, किसी भी रंग के बारे में सोचे, किसी भी फूल के बारे में सोचे, और एक कोई भी नंबर को आप अपने दिमाग में डालें। अब मैं आपसे बातचीत करता हूं। आपने जो लोगों ने सोचा है उसमें से 90% लोगों ने इसी तीन फिंगर के बारे में सोचा होगा। मैंने आपसे फर्नीचर के बारे में बातचीत की तो मैं बोलता हूं 99% लोगों ने फर्नीचर के रूप में चेयर को ही सोचा होगा। आपसे मैं रंग सोचने के लिए बोला था तो मैं बोलता हूं 99% लोगों ने रंग में लाल को चुना होगा और फूल में गुलाब को, और नंबर में या तो आपने सेवन को चुना है, नहीं तो फिर फाइव को। सही है ना? यह ह्यूमन साइकोलॉजी है। आपको यह जानना पड़ेगा, तभी जाकर आप अपने क्षेत्र में लोगों को कमांड कर पाएंगे। वास्तव में किसी भी चीज का पनिशमेंट, जो उस पनिशमेंट का, अ, किसी भी चीज के लिए जो पनिशमेंट होता है वह वास्तव में उस गलती पर निर्भर न कर कर व्यक्ति पर निर्भर करता है। वो कौन व्यक्ति था और उसने क्यों ऐसा गलती किया। इस संदर्भ में मैं एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। एक राज्य था, वहां एक घटना घटी। एक ही रात में चार जगह चोरी हुई और उस चारों चोर को राजा के पास लाया गया। राजा ने उन लोगों को देखा और बोला, इन सभी को कल सुबह दरबार में लाओ। दरबार में लाया गया। पहले चोर को राजा ने देखा। पहले चोर को जब राजा ने देखा तो देखा ऊपर से नीचे तक और बोला, नहीं नहीं, तुम लोगों ने गलत कार्य किया है, यह व्यक्ति चोरी नहीं कर सकता, इसे छोड़ दो। मंत्री ने उसे आदर के साथ छोड़ दिया। सेनापति ने दूसरे चोर को सामने लाया। राजा ने दूसरे चोर को ऊपर से नीचे तक देखा और गुस्से में कहा, मुझे तुमसे यह उम्मीद नहीं थी, इसे मेरे नजर के सामने से बाहर कर दो।
मंत्री ने तुरंत उसे बाहर किया। तीसरा चोर को जब सामने लाया गया, राजा ने उसे देखते ही ऊपर से नीचे तक देखा और गुस्से में कहा, तुम ऐसा भी कर सकते हो? इसे डांटते हुए बाहर कर दो, बाहर कर दिया गया। राजा ने उसे डांटा, उसे बाहर कर दिया गया। चौथा चोर जब सामने लाया गया तो राजा ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा और गुस्से में बोला, इसके सर का आधा बाल हटा दो, चेहरे काले रंग से रंग दो और गधे पर बैठाकर पूरे शहर का चक्कर लगाओ। वैसा ही किया गया। अब दरबार में सारे लोग थे, लोगों ने सोचना आरंभ किया। राजा से कुछ लोगों ने बोले भी कि कार्य एक, चोरी, चार लोग और चारों को अलग-अलग सजा क्यों? तो राजा ने कहा, इसका जवाब मैं अभी नहीं दूँगा, एक सप्ताह के बाद दूँगा। राजा ने कहा, इन चारों के पीछे गुप्तचर लगा दो। मंत्री ने वैसा ही किया। चारों के पीछे गुप्तचर लगा दिया गया। उसके प्रत्येक प्रत्येक एक्टिविटी को देखने के लिए आखिर वह यहाँ से जाने के बाद क्या-क्या कार्य का संपादन करता है। एक सप्ताह के बाद जब चारों गुप्तचर आए तो पहले ने जवाब दिया, जो पहले व्यक्ति, पहला चोर जिसे राजा ने केवल कहा कि यह व्यक्ति चोरी नहीं कर सकता है, उसके बारे में जो जानकारी दी गई कि वास्तव में उसके पिता की तबीयत खराब थी, पैसे का अभाव था, इसलिए उसने चोरी किया। लेकिन यहाँ से जाने के बाद राजा ने कहा था कि यह चोरी नहीं कर सकता, इसे जाने दो। वह व्यक्ति घर में गया और रस्सी छत पर बांधकर फांसी लटका ली। अब दूसरे की बारी आई। पता चला यह व्यक्ति भी चोर नहीं था, पेशेवर चोर नहीं था, किसी घर के आर्थिक स्थिति के कारण इसने चोरी की थी। राजा ने इसे डांटते हुए बोला था, तुम मेरे नजर के सामने से हट जाओ, मैं तुम्हें देखना नहीं चाहता। वास्तव में उस व्यक्ति ने उसी रात अपने पूरे परिवार के साथ गाँव छोड़कर चला गया। कहाँ गया किसी को मालूम नहीं। अब तीसरे की बारी आई। उस पे गुप्तचर ने बताया, तीसरा व्यक्ति जिसने राजा ने दंड दिया था और भगा दिया था दंड देने के बाद, उस व्यक्ति के बारे में बताया गया कि वह चार दिन से अपने घर में ही बंद है, न किसी से बातचीत कर रहा है, नहीं बोल रहा है और अपने घर में ही अकेले चुपचाप बैठा हुआ है। चौथा व्यक्ति जिसे राजा ने दंड दिया था, इसके आधे बाल को उड़ा दिया जाए, चेहरे को काला कर दिया जाए और गधे पर बैठकर पूरे राज्य को घुमाया जाए, वह व्यक्ति रास्ते में जब घुमाया जा रहा था तो उसकी पत्नी मिली और उसने पत्नी को बोला, बस कुछ दूर और रह गया है, तुम जाओ घर में गर्म पानी करो, मैं इन लोगों को पूरा शहर घुमा कर आता हूं। कहने का तात्पर्य, गलती एक, व्यक्ति चार, सजा अलग अलग। अगर देखा जाए तो पहले को सबसे ज्यादा सजा मिली। कहने का तात्पर्य है कि सजा के आधार पर किसी को सजा देना कहीं ना कहीं गलत है। सजा व्यक्ति के नेचर, बिहेवियर और करेक्टर के आधार पर होना चाहिए और वही होता ही भी है, तभी जाकर आपका क्षेत्र सुदृढ़ रहेगा। अब जैसे मैं आपसे बातचीत करता हूं, आपका क्षेत्र है, आप किसी ऑपरेशन एरिया में हैं और आप कोई व्यक्ति अगर गलत कुछ कर रहा है तो आप उसे ओपीएल देते हैं, अच्छी चीज है, ट्रेनिंग देते हैं, अच्छी चीज है। उसके बाद आप देखेंगे कि वो फिर गलत कर रहा है, तो ऐसे स्थिति में आप उसे बार-बार ये चीज मत दें। एक तो वह ब्लू कॉलर जॉब है, उसे लिखना पढ़ना नहीं आता या बचपन में बहुत कम लिखा पढ़ा है, आप उसे उसकी गलती को कहें कि सौ बार लिखो, क्योंकि होता ऐसा है कि अगर कोई भी व्यक्ति गलती करता है तो ऐसा नहीं है कि उसे मालूम नहीं है कि उसे वह गलती कर रहा है, लेकिन वह गलती करता है तो उसे मजा आता है और अब इस मजा के कारण वो अपने मजे मजे में बहुत सारी गलती कर देता है। लेकिन जब उस गलती के कारण उसे सौ बार लिखना पड़ेगा ना, तो उसे तकलीफ होगी और वह तब कंपैरिजन करेगा, जो उस समय जो मैं मजे मजे में काम करके जो गलती किया और सौ बार लिखने में तकलीफ किसमें होती है, तब उसे पता चलेगा लिखने में ज्यादा तकलीफ है। ईमानदारी से मानिए, विश्वास मानिए, वो फिर इस तरह की गलती नहीं करेगा। अतः पहले किसी को भी सजा देने से पहले आप उसके बारे में पूर्णतः उसकी साइकोलॉजी को जाने, समझे, तब उसे सजा दें, तब आपका व्यवस्था भी बना रहेगा और उस व्यक्ति में भी सुधार होगी। आगे मर्जी आपकी। जय हिंद।